नमस्कार फ्रेंड्स वैबिता क्रेशन में आपको बहुत बहुत स्वाबत है यह देखिए फ्रेंड्स मैं यह टू कलर का डिजाइन लिके आया हूँ यह डिजाइन जो है मैंने ब्लाउज में डाल रखा है मैं यह डिजाइन आपको बुर्णा बताऊंगी यह दो कलर का डिजाइन है बहुत इची है और दिखने में आप देख सको कि इतना यह फूरत लगा है इसके लिए मैंने जो है पनी सलाइप फंदे डाल रखी है यह और जो है मैंने पहली सलाई पूरी उल्टी बुन रखी है यानि हमारी पहली सलाई उल्टी रहेगी इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने पहली सलाई उल्टी बुनी है और यह मेरा उल्टा यानि रॉंग साइड है मैंने दूसरा कलर एड़ कर रखा है अब क्या करने है म आप हमें डिजाइन डालना है इस तरह से एक फंदा मैं बिना बने उतारूँगी और यह नेक्स्ट के 5 फंदे मैं लपेट कर बनूँगी इस तरह से यह देखिये इस तरह से लपेट के बने जाएंगे पाँदे इस पसाया इस तरह किया इसके बाद ये फंदा गिरा दिया ये दिखें दो फंदों की तरह हो गया है ये बार लपेटा फिर इसको इस तरह पकड़ लिया फिर इस तरह एक और और लपेटा ये दिखें हमीं पांच बार ऐसे ही करने पांच फंदों में ये दिखें एक फंदा हुआ दो तीन चार पांच हो चुके हैं एक फंदा मैं उतार लूँगी फिर मैं निक्स्ट वाला भी पांच फंदे जो है लपेट कर उतारूँगी स्वारी लपेट कर मैं बुनूँगी कि हमारी उल्टी साइड है पहले साइड मैंने सीधी बना रखते हैं उल्टी बुनाई की है यह देखिए पांच फंदे जो है इसी तरह से लपेट कर बुनने हैं हमें तेन चार और यह पांच एक फंदा उतारना है फिर पांच फंदे पांच पांच फंदे लपेट कर बनेंगे एक दो तेन चार पांच फिर एक फंदे जो है बिना बने उता रहेंगे फिर पांच फंदे लपेट कर एक दो तीन चार और यह पांच फंदे लपेट कर बुने जाएंगे एक फंदा उतारा जाएगा फांच फंदे लपेट कर बुने जाएंगे एक फंदा उतारा जाएगा फांच फंदे लपेट कर बुने जाएंगे एक फंदा उतारा जाएगा यह इस देखे फंदे मेरा बनाओंगी इस तरह से फिर फंदो के बीच से इस तरह से इस तरह करके पांच फंदे मैं बनाओंगी एक फंदा मेरा बना उन आगे लाओंगी फिर बीच से फिर तीन फंदे मेरे बन के हैं ये देखें फिर मैं उन आगे लाओंगी फिर मैं इस तरह से बनाओंगी और ये मेरे पांच फंदे टोटली नहीं सब पांच फंदों को गिरा दूँगी में पाँच फंदे बनके एक दो तीन चार और ये पाँच फिर ये फंदा जो उतारा था इसको इसे तरह से उतालोंगी फिर पाँच फंदे को लूंगी तो तेन तेन चार और यह लास्ट का पांच पिर क्या करने सेम होगी है इस तरह से लागे पांचों में से ही फंद्र बनाने हूं यह देखिए में पांच फंद्र हैं इस तरह में एक फंद्र बनाऊंगी ठीन आगे लेंगे फिर इसी पांचों मैं डालूएंगी फिर एक पंदे और बुन रूँए ये मेरे उन जो आगे लाया था मैंने उसका एक फंद और बन गया तीन फंदे बन चुके मेरे फिर ऑन आगे लाओंगी फिर ये इस तहना थे करके बुन लोगी अब ये मेरी टोटल पांच फंदे हो गए हैं एक दो तीन चाट पांच और ये उतारा फंदा इसी तरह से उतार गेंगी इसी तरह से मेरी जो है तीसरी लाइन जाएगी देखी फिर यह करने है 2 आगे लाना है फिर 5 फंदे में जो ह्या डALना है फिर इस तरह से बुनना है फिर 1 आगे लाना है फिर इसंतर से हम adv seal गिराने हैं तो 5 फंदे रहे हैं ये में दूसरी शलाइ यह थार से रहे था यह दियंद्स में दो अपकलीन हो गे था वे मैं चौ secondo पी आए हूं चौटteशर सलाई मaltra पर में नेक्स्ट कढर आणड करना है करना में इसमें लगाडा की सिसद्रीप और सिस्था फंदल से में मेरी और कंसरे आध सम यह देखे फैंट मेरी चौती स्लाई कंप्लीट हो गई है अब मैं पांचवे स्लाई पर आए हूं पांचवे स्लाई भी मेरी टोटल उल्टी बुनी जाएगी इस तरह से पूरी स्लाई आपको उल्टी बुननी है जिस तरह से मैं पहली स्लाई उल्टी बुनी थी उसे तरह से आख वी वी पूल्टी बननी है je देखिए मैं आख को फुरिषाइड कुम्पलीट करके दिखाती हूं यह देखेज परेंड में 5 जलाइड ही मेरा डिजबानी है अब मुझे दूसरी लायन बनाना है डिजाइन का इसके लिए क्या कडने है निथbook आप मुझे अच फंदी हुए लेकिन यह मेरा सेंटर का फंदा यानि एक दो तीन चे फंदों के बाद एक फंद जो आएगा मेरा वह सेंटर का फंदा याद और दो फंद ही फंद से निवारे फंद मुझे नढ़ानी है तो रॉंग विजी क्या कर ना है ये देखिए पहला फंद। उल्टा बुनना है स्यादा बुनना जाए कि पहला फंद। अब इथना नहीं है कि दो फंद की बुन।還 अब मैं तीन फंदें उल्टे बुनने के पाद एक फंदा उतार लूँगी फिर जो है पांच फंदों में लपिट कर ये बनाओंगी यानि लपिट कर मैं बुनूँगी इस तरह से पांच फंदें में लपिट कर बुनूँगी हूआ है हरत्य देखे ठीन फंदें में बुनने एक फंदा उतारना हूं और 5 फंद में है अजो लपिट कर मुनई। में एचे हो गया है अर्यकression , यह देखें 5 फंदों में 1 2 3 4 5 फंदा उतारना है फिर 5 फंदे लपेट कर बना जाएगा कि फंद लपेट कर बूना जाएका फंद उतारा जाएका पांच पंद लपेट कर बूना जाएका फंद उतारा जाएका तक तुन से मेरी ये लाइन भी रहेगी यह जाले थेकी that of стр स्लाइक कुम्पलीट कर लिए रॉंग साइट की यसमें थीन फंद रूक पांच पंद लपित कर बूने एक फंद रूपित कर बूने है एक फंद रूपह अब फिर वह मैं सीर्थी स्लाइक प्या करने है मझे यह इन दिख वैप ऒले सिध्ट इस पिर दिजाइन माल्टी कलर म इस तरह उतार लूँगी मैं 5 फंद कोड़ लिया है, दो 2 1 4 और ये 5 फंद मैंने खोड लिये, पीछ पांच ओच फंद गोंगी तरह से करके, मैं 5 फंद में छंद मैंच बनाऊंगी, एक फंद बना ना उन आगे लाँगी, अब मेरे 2 फंद बनेंगे एक उन आगे लांगी औ मैं इस तरह से एक और फंदा नया बनाऊंगी पिछे फिर यह पंदा उतारूंगी और इस को जो ऐफ 5 फंदो को खोलूंगी मैं इस तरह से पिर 5 फंदों के भी से जो है नय फंदे बनाने पाच फंद एक न आगे लाया शेरी फिर में नागए लाया और यह 50as यह स्राइब हैची और नागए बच रहे हूं जो मैं स्पर्णि यह ॉख्यू कि कलर जोड़ की पूरी सलाई में जो है उल्टी बुनाऊंगी आपको जो है पूरी सलाई जो है इसकी उल्टी बनाऊंगी आपको जो है पूरी सलाई जो है इसकी उल्टी बननी है यह देखिए फैंट्स मैंने पूरी उल्टी सलाई जो है कम्प्रीट कर लिया है मैं सीधी त पूरी जो है सलाई उल्टी बुनी है मुझे इसी तरह से से जिसाइन आप किसी विजुटर में डाल से बहुत एज़ी है यह आप जैकट में भी ढाल सकती हो मेभी जैकट हो यहां फिर गाल्स जैकट हो बहुत ही वादी संदर आती है डिजैन क्या अब दर्खना हैं कि जैस तरह से मैंने बता हैं उसी तरह से से जम बुन आ जाएगा एदिक्केश्च अब मैं उल्टी तरफ आ गई हूं इसमें क्या करने वही पहली की तरह बुढ़ना है जिस तरह से मैं दूसरी सलाइ बुढ़नी थी इस तरह से पहला पंदा उतारना और ये पांच पंदे जो है लपेट कर बुढ़ने है दो तीन चार इस पाच बंदे होगे एक फंदा उतारा पांच फंदे लपेट कर बुने है एक दो तीन चार और ये पांच फिर एक फंदा उतारा इसी तरह से करने है पहला फंदा उतारा फिर लपेट कर पांच फंदे बुने फिर फंदा उतारा फिर लपेट कर फंदे बुने इसी तरह से मेरी जो रॉंग जो है complete करनी है यह देखिए वेंड्स मैं सीदी स्लाइप आगी हूं से मुहिक्रम करना है पहला फंदा उतारना है पाच उक फंदे खोल के इनमें पाच फंदे बनाने हैं बस इसी तरह से जो है मेरा ये डिजाइन बनेगा ये डिजाइन बहुत इजी है अगर मेरा ये डिजा को सबस्क्राइब कीचे वीडियो को लाइकन अब कुलिव